एक स्टूडेंट की मुझे कॉल आई, कहते सर मैं आपके ना प्रोजेक्ट प्लानिंग कंट्रोल के सेशन में इनरोलमेंट करना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है, लेकिन सारा कुछ क्वालिटी कंटेंट जो भी हमारा कोर्स आउटलाइन है, जो कुछ हम ऑफर करते हैं, उसके साथ साथ जब फीस के मुतल्लिक उन्होंने सुना तो ही वाज निगोशिएटिंग कि सर ये फीस ज़्यादा है, and I was convincing him कि यार it's a only one time investment and after this investment आप पता कितनी सैलरी चार्ज करोगे, what you will be eligible for in Gulf region, that was maybe 200% more, जो कि हर महीने आपको मिलेगा, जो कि मैं आपको चार्ज कर रहा हूँ उसके 200% से भी ज्यादा है। So that guy was say no sir मैं इतना पे नहीं कर सकता, ऐसे है वैसे है। सो मैं, मैंने उसको एक ही सजेशन दी, मैंने कहा देखें I have full fledge sessions. अच्छा, उस टाइम पे जो नेगोशिएशन हो रही थी उससे बहुत बड़ा एक लेसन लर्न मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। उस बंदे ने उस टाइम पे पता नहीं क्या सोचा and he was saving that money, let's say hundred rupees. आप हंड्रेड रुपीज उस टाइम पे सेव कर रहे हो, but you are not saving that hundred rupees which you are going to invest on that learning of that skill set, and you are going to improve that your job profile which will help you, जो अल्टीमेटली आपको इस काबिल बनाएगा कि आप किसी कंपनी के अंदर जाके वो 200% जो बेनिफिट लेने जा रहे हो, that's what actually you are going to miss. You are not saving, you are losing and so that mindset matters a lot. लोग समझते हैं कि यार ये बंदा जो ट्रेनर है मेरे से इतने पैसे ले रहा है तो मैं इसकी ट्रेनिंग से अपने आप को बचा लूं, जो पैसे मैं इस पे इन्वेस्ट कर रहा हूं, actually I am saving that money. No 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 no, try to change your mindset. You are actually losing that 200% benefit which you are going to get every month, which company is going to pay you. When you are not going to learn this skill, somebody else is going to learn this skill and they are going to get this benefit. So stay focused in this job competition, in this job market. Try to upgrade yourself. It's not like that कि आप आज ट्रेनिंग नहीं लेंगे तो आप अपनी सेविंग कर रहे हैं, आप दूसरे लोगों को मौका दे रहे हैं कि आप हमसे पहले किसी कंपनी में चले जाएं and try to get that 200% benefit. समझ आई बात? Mindset matters a lot. अपने ऊपर इन्वेस्ट करना सीखें, अपने प्रोफाइल को अपग्रेड करने के लिए। जहां पे हम खाने खापे पहनावे सब पे स्पेंड करते हैं यार, तब हमें कुछ नहीं होता। बट जब हम लर्निंग के लिए स्पेंड करते हैं, automatically we ask about discounts, we ask about low kind of things के यार हमें कम पैसों में चीजें, कम पैसों में भी चीजें अवेलेबल हैं। अब जो ट्रेनिंग मैं दे रहा हूं ना, वो आपको बहुत कम पैसों में भी अवेलेबल है, but is that training is going to help you? वो एक कहावत है कि आधा जो नॉलेज है ना उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। आधा नुस्खा आपकी जान ले लेता है, नीम हकीम खतरा जान, और आधा ईमान जो है, आधा यकीन जो है वो आपके ईमान के लिए खतरा है। बिल्कुल आधा स्किल सीखने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप कोई स्किल सीखते हो उसको प्रॉपर टाइम दो। सो भैया मैं तो कहता हूँ ये मन चले का सौदा है। अगर आप चाहते हो कि आप अपनी फील्ड के अंदर ग्रो करो, आप अपने आप को आने वाले चंद सालों के अंदर एक अच्छे लेवल पे देखना चाहते हो, तो आपको अपने ऊपर इन्वेस्ट करना होगा, बजाय इसके कि आप सोचें मैं कितना सेव कर रहा हूँ। So that is the message. अगर आपको इसमें कोई अच्छी बात लगी हो, try to write in comment area. Thank you very much.